नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। UP PGT 2022 इतिहास Practice set 144 में परीक्षा में पूछे जाने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इसे पिछला Practice set 143 तक देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है UP PGT इतिहास, और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो वहां से भी पिछले 144 Practice set आप देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला क्वेश्चन है इसमें, निम्नलिखित में से किस स्थल से हड्डी के उपकरण प्राप्त हुए हैं? किस स्थल से हड्डी के उपकरण प्राप्त हुए हैं? चोपनी मांडो या काकोरिया से या महदहा से या सराय नाहर राय से? तो किस स्थल से हड्डी के उपकरण प्राप्त हुए हैं? तो ये प्राप्त हुए कहां से? महदहा से। तो सी इसका राइट आंसर होगा महदहा से। क्वेश्चन नंबर दो है, नवपाषाण युग में भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में निम्नलिखित में से किस स्थान पर कृषि के अभ्युदय के प्रारंभिक प्रमाण प्राप्त हुए हैं? दिया है मुंडीगक से, मेहरगढ़ से या दम्ब सदा से या बालाकोट से। तो नवपाषाण युग का इसमें पूछा जा रहा है भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिम क्षेत्र का, खासकर जहां से कृषि का उद्भव प्रारंभिक प्रमाण मिला है, तो वह स्थान है मेहरगढ़। इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी, मेहरगढ़ से। क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्नलिखित वैदिक देवताओं में से किसे उनका पुरोहित माना जाता है? निम्नलिखित वैदिक देवताओं में से किसे जो है उनका पुरोहित माना जाता है? अग्नि को, बृहस्पति को, घौस को या इंद्र को? तो वैदिक देवताओं में से किसे उनका पुरोहित माना जाता है? तो ये माना जाता है किसको? बृहस्पति को। इसका राइट आंसर बी होगा इसमें, बृहस्पति। क्वेश्चन नंबर चार है, निम्नलिखित में से कौन मोक्ष के साधन के रूप में जन्म, कर्म तथा भक्ति को समान महत्व देता है? अद्वैत वेदांत या विशेषाद्वैतवाद वेदांत या भगवत गीता या मीमांसा। इसमें पूछा गया है कि मोक्ष के साधन के रूप में जन्म, कर्म तथा भक्ति को समान महत्व देता है, तो इसमें आपका राइट आंसर होगा सी, भगवत गीता। तो सी इसका राइट आंसर होगा भगवत गीता। क्वेश्चन नंबर पांच है, मेगस्थनीज ने भारतीय समाज को कितनी श्रेणियों में विभाजित किया है? मेगस्थनीज ने भारतीय समाज को कितनी श्रेणियों में विभाजित किया है? चार, पांच, छह या सात श्रेणियों में। तो इसमें आपका राइट आंसर डी सही है, सात श्रेणियों में मेगस्थनीज ने जो है भारतीय समाज को विभाजित किया है या बांटा है। क्वेश्चन नंबर छह है, वेनसांग की भारत में यात्रा के समय सूती कपड़ों के उत्पादन के लिए सबसे प्रसिद्ध नगर था। तो वेनसांग की भारत यात्रा के समय जो है सूती कपड़ों के उत्पादन के लिए सबसे प्रसिद्ध नगर कौन था? वाराणसी, मथुरा, पाटलिपुत्र या कांची में। तो इसमें आपका राइट आंसर होगा बी मथुरा। यानी ह्वेनसांग जब भारत की यात्रा पर था उस समय सूती कपड़ों का उत्पादन के लिए सबसे प्रसिद्ध नगर था वह था मथुरा। तो बीस का राइट आंसर होगा मथुरा। क्वेश्चन नंबर सात है, कौसेय शब्द का प्रयोग किया गया है। कौसेय शब्द का प्रयोग किया गया है कपास के लिए, सन के लिए या रेशम के लिए या ऊन के लिए। तो कौसेय शब्द का प्रयोग किया गया है किसके लिए किया गया है? तो ये किया गया है रेशम के लिए। सी इसका राइट आंसर होगा इसमें रेशम के लिए। क्वेश्चन नंबर आठ है, तोलकापियम ग्रंथ संबंधित है। तोलकापियम ग्रंथ संबंधित है, तो ये किससे संबंधित है? प्रशासन से, विधि से, व्याकरण और काव्य से या उपरोक्त सभी से। तो तोलकापियम ग्रंथ ये किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है व्याकरण और काव्य से। सी इसका राइट आंसर होगा तोलकापियम ग्रंथ किससे संबंधित है? व्याकरण और काव्य से है। क्वेश्चन नंबर नौ है, किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी है? किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी है? मोहम्मद गोरी, अलाउद्दीन खिलजी, अकबर या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी है? तो वह है मोहम्मद गोरी के सिक्कों पर। तो ये इसका राइट आंसर होगा मोहम्मद गोरी। अगर यहीं पर राम सीता पूछता या सीताराम पूछता, सीताराम किसके सिक्कों पर, तब आंसर आपका अकबर है। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है सिक्कों से। तो सीताराम अगर पूछे तो अकबर, देवी लक्ष्मी अगर पूछता है तो मोहम्मद गोरी इसका आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर दस है, विजयनगर के किस शासक ने चीन के सम्राट के पास अपना राजदूत भेजा था? तो विजयनगर के किस शासक ने जो है चीन के सम्राट के पास अपना राजदूत भेजा था? उस शासक का नाम बताना है, हरिहर प्रथम या बुक्का प्रथम या कृष्णदेव राय या सालू नरसिंह। इसमें आपका राइट आंसर होगा वह है बुक्का प्रथम। तो बुक्का प्रथम जो है विजयनगर का शासक था जिसने चीन के सम्राट के पास अपना राजदूत भेजा था। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्नलिखित सूफीवाद के सिलसिलों में कौन संगीत के विरुद्ध था? यानी कौन सा सूफीवाद सिलसिला था जो संगीत के खिलाफ था या संगीत के विरुद्ध था? चिश्तिया सिलसिला, सोहरावर्दिया सिलसिला या कादरिया सिलसिला या नक्शबंदिया सिलसिला। तो कौन इसमें से सिलसिला था जो सूफीवादियों का था, वो संगीत के खिलाफ था या संगीत के विरुद्ध था? इसमें आपका राइट आंसर डी होगा, नक्शबंदिया सिलसिला। ये जो है संगीत के विरुद्ध थे। क्वेश्चन नंबर बारह है, किस राजपूत शासक ने मुगलों के विरुद्ध निरंतर स्वतंत्रता का संघर्ष जारी रखा और समर्पण नहीं किया था? ऑप्शन देखिए दिया है, बीकानेर के राजा राय सिंह, मारवाड़ के राव चंद्रसेन, आमेर के राजा भारमल या मेवाड़ के राजा महाराजा अमर सिंह। इसमें से कौन राजपूत शासक था जो मुगलों के खिलाफ निरंतर स्वतंत्रता का संघर्ष जारी रखा लेकिन कभी भी वो समर्पण नहीं किया था? तो वो शासक का नाम है मारवाड़ के राव चंद्र सेन। बी सही होगा इसमें, मारवाड़ के रावचंद्र सेन। क्वेश्चन नंबर तेरह है, हिंदू धर्म ग्रंथों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुस्लिम था। हिंदू धर्म ग्रंथों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुस्लिम था। अमीर खुसरो, दारा शिकोह, अमीर हसन या सूजा। इन ऑप्शन के अनुसार आपको बताना है कि हिंदू धर्म ग्रंथों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुस्लिम कौन था? तो वो था दारा शिकोह, जो बावन उपनिषदों का जो है उपनिषद का अनुवाद भी कराया था ये। तो दारा शिकोह जो है हिंदू धर्म ग्रंथों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुस्लिम है इस ऑप्शन के अनुसार, तो बी सही होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर चौदह है, मुगल काल में निम्नलिखित बंदरगाहों में से किसको बाबुल मक्का या मक्का द्वार कहा जाता था? मुगल काल में निम्नलिखित बंदरगाहों में से किसको जो है बाबुल मक्का या मक्का द्वार कहा जाता था? ऑप्शन देखिए दिया है कालीकट, भरूच, कैबे या सूरत। तो इसमें आपका राइट आंसर डी सही होगा, सूरत को जो है मुगल काल में मक्का द्वार कहा जाता था।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, निम्न में से कौन नीला जल योजना या ब्लू वाटर नीति से संबंधित है? द अल्मीडा या अल्बुकर्क या डुप्ले या रॉबर्ट क्लाइव। तो नीला जल योजना या ब्लू वाटर नीति से संबंधित कौन है इसमें से? इसमें आपका राइट आंसर ए सही होगा, द अल्मीडा। पंद्रह का A, the Almeida. Question number सोलह है, सुगौली या इसी को संगौली भी कहीं कहीं लिखा रहता है, सुगौली की संधि हुई थी। सुगौली की संधि कब हुई थी? 1800 ईस्वी में, 1803 ईस्वी में, 1805 ईस्वी में या 1815 ईस्वी में। तो सुगौली की संधि हुई थी कब? तो ये हुआ था 1815 ईस्वी में। डी इसका राइट आंसर होगा 1815 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 17 है, नील कृषकों की दुर्दशा पर लिखी गई पुस्तक नील दर्पण के लेखक कौन हैं? बंकिम चंद्र चटर्जी, दीनबंधु मित्र, शरत चंद्र चटर्जी या रविंद्रनाथ ठाकुर। इसमें आपका राइट आंसर बी सही होगा, दीनबंधु मित्र। क्वेश्चन नंबर 18 है, इनमें से वह प्रथम नेता कौन था जिसने भारत में मजदूर आंदोलन को संगठित किया? बीपी वालिया, लाला लाजपत राय या एन एम लोखंडे या एन जी रंगा। तो प्रथम नेता कौन है इनमें से इन ऑप्शन के अनुसार जिसने भारत में मजदूर आंदोलन को संगठित किया था? तो ये प्रथम नेता थे एन एम लोखंडे। सी इसका राइट आंसर होगा N M Lokhande. Question number 19 है, निम्नलिखित समाज सुधारकों में से कौन संस्कृत भाषा में प्रवीणता के लिए जाना जाता है? संस्कृत भाषा में प्रवीणता के लिए जाना जाता है, कौन कौन समाज सुधारक थे? ऑप्शन देखिए दिया है, दयानंद सरस्वती, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, राजा राम मोहन राय या उपयुक्त सभी। इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, उपयुक्त सभी, यानी दयानंद सरस्वती, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, राजा राम मोहन राय ने जो है संस्कृत भाषा में प्रवीणता के लिए जाने जाते हैं। तो डी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 20 है और अंतिम क्वेश्चन है, किसके सुझावों पर भारतीयों को साइमन कमीशन से बाहर रखा गया था? लॉर्ड रीडिंग, लॉर्ड चेम्सफोर्ड या सर जॉन साइमन या लॉर्ड इरविन। तो किसके सुझाव पर जो है भारतीयों को साइमन कमीशन से बाहर रखा गया था? तो ये सुझाव दिया था लॉर्ड इरविन द्वारा। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।